Hello everyone, good morning to all of you. तो जैसा कि आप सभी को पता ही होगा कि कल मेरा Idbi executive का एग्ज़ाम था। तो मुझे एक बताने में बहुत बुरा लग रहा है गाइस कि मेरा एग्ज़ाम बहुत ख़राब गया है, क्योंकि मेरी जो तबीयत है वो कुछ दिन से ठीक नहीं थी। फिर भी कुछ इम्प्रूवमेंट हुआ था तो मैं एग्ज़ाम देने भी गई, लेकिन वहाँ पे जाने के बाद वहाँ तबीयत बहुत ज़्यादा बिगड़ गई मेरी, इसके का एग्ज़ाम बहुत ज़्यादा ख़राब चला गया है मेरा। क्या हुआ कि पहले एक घंटा से डेढ़ घंटा पहले बैठना पड़ा मुझे मॉनिटर के सामने, तो पूरा उससे दिमाग पे बहुत ज़्यादा भार पड़ा है, क्योंकि सर दर्द में ऐसा होता है कि स्क्रीन के सामने बैठने पे और ज़्यादा दर्द देने लगता है। तो ऐसा हुआ, एग्ज़ाम स्टार्ट हुआ, उसके बाद रीजनिंग बनाते बनाते एटलीस्ट मैंने फोर्टी फाइव मिनट्स तक अच्छा से बनाया, लेकिन उतना अच्छा से नहीं जितना नॉर्मल मैं बनाती हूँ। फिर भी बनाते बनाते मैंने बहुत क्वेश्चन सॉल्व किए, थर्टी फाइव से लेकर थर्टी एट क्वेश्चन मैंने रीजनिंग के सॉल्व किए। उसके बाद से मेरी तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब होने लगी, पूरा बहुत ज़्यादा तबीयत ख़राब होने लगी, मैं कैसे बताऊँ आपको। उसके बाद मेरे में इतनी हिम्मत नहीं थी कि मैं मैथ्स के क्वेश्चन को टच करूँ, क्योंकि मैथ्स के क्वेश्चन में है कि माइंड तो लगाना पड़ता है और दिमाग काम ही नहीं कर रहा था। उसके बाद हम इंग्लिश में जंप कर गए, इंग्लिश में जो भी इजी लगा वो बनाया, उसमें भी थर्टी क्वेश्चंस के अराउंड मैंने बनाया। उसके बाद थोड़ा सा फिर मैंने मैथ्स में गए गई तो वहाँ पे मैं जो भी सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन थे, सिंप्लीफिकेशन के क्वेश्चन टोटल अगर पंद्रह क्वेश्चन आए थे वो सब मिलाकर, जैसे क्वाड्रेटिक इक्वेशन और अप्रोक्सीमेशन और भी थे, टोटल पंद्रह क्वेश्चन थे, उसको मैंने सॉल्व किया। और डीआई का जो लेवल था वो वो जैसे कि कहा जाता है कि प्री लेवल का होता है, लेकिन प्री लेवल का तो था, लेकिन इसका जो क्वेश्चन था वो बहुत लेंदी था, इसमें टाइम कंज्यूमिंग था, आपको बहुत ज़्यादा टाइम लग जाते। देखिए डेटा जो रहता है वो जैसे कि फाइव थाउजेंड टेन थाउजेंड इस टाइप से रहता है तो इजी बन जाते हैं ना, कितना भी कोई भी घुमा के पूछता है तो। लेकिन डेटा जो था जैसे कि पचहत्तर अस्सी नाइन सिक्स एट थ्री इतना टोटल है, उसमें से फीमेल मेल का रेशियो, उसमें से मेल में इतना परसेंटेज नहीं पढ़ी हुई है, ये है वो है, इससे बहुत टाइमिंग कंज्यूमिंग था और क्वेश्चन लेंदी ही था। और और बाकी मैथ्स में और तो मैं ज़्यादा क्वेश्चन सॉल्व ही नहीं की, क्योंकि तबीयत ठीक रहता तो मैं भी कुछ और करते ही, लेकिन बिगड़ने के कारण जो भी इजी लगा, जो भी लगा कि चलो इसमें बना लेते, जो बनने लायक था वो बनाए। और रीजनिंग तक तो तबीयत ठीक था तो रीजनिंग में मैंने थर्टी एट अटैम्प्ट किए हैं, रीजनिंग की बात करूँ तो। उसके बाद मैथ्स में आई थिंक ट्वेंटी फाइव तक पहुँचा ही होगा, उतना ध्यान भी नहीं है, ट्वेंटी फाइव में भी ट्वेंटी फाइव अटैम्प्ट मैथ्स में मेरे, और बाकी जो भी बचा वो सब इंग्लिश में। और मेरे टोटल जो अटैम्प्ट है मैं आपको बता रही हूँ। मेरे टोटल अटैम्प्ट बस 98 ही हुए, ठीक है। बहुत ज़्यादा ख़राब है। अगर अगर मेरी तबीयत ठीक रहती ना तो रीजनिंग के दो पजल थे लास्ट में, एक ईयर वाले थे जो रहता है कि 2021 को बेस बना बेस मान के बनाना है कि इतना इतना उन्नीस सौ बयालीस छियालीस करके था, और सात लोग सात से आठ लोगों का ये निकालना था, ठीक है। तो वो क्वेश्चन बन जाते और ऊपर से वो थे अनसर्टेन वाला भी नहीं बना क्योंकि दिमाग काम ही नहीं कर रहा था तो बना ही नहीं मेरे से। और बाकी क्वेश्चन का जो लेवल था वो जितना मुझे लगा था टेक्स्ट बुक के कंपैरिजन में हाई था, और वो सबको कह रहे थे कि प्री लेवल का आएगा, लेकिन प्री लेवल का नहीं था। प्री लेवल का था लेकिन इतना इतना जो कैलकुलेटिव प्री लेवल में नहीं आता, हम सभी को पता भी है, ठीक है। तो पेपर का जो लेवल है ना वो कोई कोई तो इजी हो जाता है, जैसे इंग्लिश में कोई कोई क्वेश्चन बहुत ज़्यादा ईजी थे, और मैथ्स की बात करूँ तो लेंथी के कारण उसको मॉडरेट लेवल के बोल सकते हैं, ठीक है। और रीजनिंग भी मॉडरेट लेवल का था। अगर इसको बोलेंगे कि रीजनिंग ईजी थी तो नहीं, ईजी नहीं थी, क्योंकि जितने भी पजल आए थे वो सभी वन वेरिएबल के नहीं थे। एक क्वेश्चन था वन वेरिएबल का शायद, वो भी हाँ एक क्वेश्चन था, एक पजल था वन वेरिएबल के, बाकी जितने भी पजल थे वो सभी दो वेरिएबल के थे, ठीक है। और दो वेरिएबल में टाइम तो लगता ही है और ऊपर से टाइम उतना है था नहीं। तो क्वेश्चन जो टोटल अगर मैं पेपर की बात करूँ तो मॉडरेट लेवल की पेपर थी। और अगर आपका अटैम्प्ट 110 कर दिए हो अगर आप लोग, तो आप लोग सेफ जोन में हो, ठीक है। क्योंकि पेपर का लेवल तो मॉडरेट थी लेकिन उतनी भी नहीं थी जितना मैंने अटैम्प्ट किया, तो उससे हो जाएगा। क्योंकि देखिए इंग्लिश का पता नहीं होता, मेरा इंग्लिश उतनी अच्छी नहीं है, तो इतना तो मुझे पता नहीं कि 35 या 30 क्वेश्चन जितने भी मैंने बनाए हो वो सही ही हुआ हो, ऐसा नहीं ऐसा नहीं हो सकता मेरा इंग्लिश में उतना मेरे पे कॉन्फिडेंट नहीं मैं रहती इंग्लिश के लिए। लेकिन कोई क्वेश्चन का तो पूरा है कि बहुत इजी था और वो सही होगा, लेकिन मेरे जो रिजल्ट की जो पॉसिबिलिटी मुझे नहीं लगती कि मेरे होने वाले हैं। बाकी आप लोग भी बताइएगा जिन्होंने भी कल एग्ज़ाम दिया था कि आप लोग का पेपर कैसा गया और आप लोगों ने कितने अटैम्प्ट किए और कितने एक्यूरेसी आपको लगता है कि आपकी एक्यूरेसी उतनी होगी, ठीक है। आप लोग कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि आपकी एक्यूरेसी कितनी है। और बाकी आने वाले जो भी एग्ज़ाम है, आई बी पी एस क्लर्क है और आर बी असिस्टेंट भी आने वाले हैं, तो वो सब की तैयारी कीजिए आप लोग। मेरी तो लक ख़राब था इसलिए एग्ज़ाम मैं कहूँगी ख़राब गया। ऐसे मेरे पंद्रह सोलह क्वेश्चन और मैं बना ही लेती रीजनिंग वाले, क्योंकि रीजनिंग मेरा फेवरेट फेवरेट सब्जेक्ट है, तो मेरे बन जाते पजल। दो वेरिएबल का रहता तब ही बन जाता, लेकिन टाइम मैं मैथ्स की जगह उसको देती और तब भी ठीक रहता तो मैं बना ही लेती गाइज। तो वह फिर मिलते गए फिर नेक्स्ट वीडियो में। आप लोग ज़रूर कमेंट कीजिएगा कि आपके कितने मार्क्स मार्क्स तो नहीं बोलूँगी, आपके कितने अटैम्प्ट रहे हैं जो बताइएगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।